इस्राइल का सबसे बड़ा दुश्मन घाजा में हमास का बिन लादे नेतन याहू करेंगे हमास का सरवनाश घाजा यह वो चेहरा है जिसे इस्राइल अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है यही वो चेहरा है जिसने इस्राइल पर हमले का ब्लूप्रिंट तयार किया यही वो चेहरा है जिसने हमास के आतंग्यों को हैवानिय के हने पार करने की हिदायत नी इसका नाम है यायास सेनवार घाजा पट्टी में जब एस्रेयल ताबर तोड हमलों को अंजाम दे रहा था और एक-एक करके हमास के कमांडरों को मौत के घाट उतार रहा था उस वक्त बहुत ही बेसबरी से अगर किसी के खात्मे का इंतसार इस्रेयल की सेना को है तो वो है यायास सेनवार यायास सेनवार वो दिमाग है जसने मухंंद दैइफ के साथ मिलकर इस्रेयल पर हमले का मास्टर प्लان तयार किया और ये सब कुछ इतने खुफिया तरीके से गया गया कि दुनिया की सबसे बेतरीन खुफिया एजनसी मुसाद को भी भनक नहीं लगी यहां तक दावा किया जा रहा है कि अपने इस प्लैनिंग को अंजाम देने के लिए सिन्वार और तैफ ने इरान से फंड हासिल किया लेकिन उन्हें भी मालूम नहीं था कि हमास किस तरीके से इस्राइल पर हमला करने वाला है यही वज़ा है कि याया सिन्वार को इस्राइल फिलिस्तीन का बिन लादेन कहता है हमास का शैतान दिमार साट साल का याया सिन्वार गाजा में हमास का हिट है सिन्वार में इस्राइल की जेल में बिताए हैं 24 साथ 2011 में एक इस्राइली सैनिक के बदले रहा हुआ 7 अक्टूबर के हमले में मारे गए 1300 इस्राइलियों का कातिल साथ अक्टूबर के हमले का मास्टर माइंड है सेनवार सेनवार को खान योनिस का कसाई कहा जाता है हमास के मिलिटरी योनिट का चीफ है सेनवार इसरेल पहले ही कह चुगा है कि साथ अक्टूबर का हमला इसरेल पर 9-11 जैसा हमला है और इस हमले को अंजाम तक पहुचाने में जिसका हाथ है वो है याया सिनफार और वो अलकाइदा की तरह हमास का भिन लादेन है जिसे किसी भी हाल में इसरैल देर करने की कोशिश में जुटा है और इसी के लिए इसरैल गाजा में ग्राउंड मिलिटरी ओपरेशन शुरू कर करने वाला है हना कि कुछ समय के लिए गाजा के गोच इलाके में युद्विराम की घोशना की गई है लेकिन उत्तरी गाजा में इसरैल तीन तरफ से हमला करने वाला है समंदर आस्मान और जमीन से यह हमला कभी भी शुरू हो सकता है और इसरैल किसी भी हाल में उस शक्स को नहीं चोड़ने वाला जिसने इसरैल पर इतने बड़े हमले की साजिश रची प्पर्ट करें वाला है